Maharashtra की शिंदे सरकार पर गहराया संकट, खतरे में पड़ गई है Eknath Shinde की कुर्सी। Ajit Pawar ने फिर मारी पलटी, बीजेपी और शिंदे को लगा जोरदार झटका। Maharashtra में एक बार फिर खेला हो सकता है। एनसीपी में दो फाड़ करने के बाद Ajit Pawar फिर से रंग बदलते नजर आ रहे हैं। इस बार Ajit Pawar ने बड़ा गेम प्लान तैयार किया है। खबरों की माने तो इस बार शिंदे की कुर्सी भी जा सकती है। सीएम शिंदे और डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis दिल्ली पहुंचे हैं, जहां उन्होंने गृहमंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इस मुलाकात से Maharashtra से लेकर दिल्ली तक हलचल तेज है। तीन अक्टूबर को सीएम शिंदे ने कैबिनेट बैठक बुलाई थी। इस बैठक में डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis शामिल हुए थे, लेकिन Ajit Pawar ने इस बैठक से किनारा कर लिया था। इस बैठक से दूरी के लिए उन्होंने कहा कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन इस बीच उन्होंने एनसीपी नेताओं के साथ एक गुपचुप बैठक की, जिसने बीजेपी और शिंदे गुट की धड़कनों को बढ़ा दिया है। तो क्या फिर बीजेपी और शिंदे को झटका देंगे Ajit Pawar? क्या Ajit Pawar की नाराजगी बीजेपी पर पड़ेगी भारी? क्या Ajit Pawar फिर करेंगे शरद पवार गुट में वापसी? इन्हीं सवालों पर चर्चा करेंगे अपनी इस स्पेशल रिपोर्ट में। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। Maharashtra गठबंधन में हुई गड़बड़ी, दिल्ली में अमित शाह की बैठक से Ajit Pawar ने बनाई दूरी। एनसीपी नेताओं के साथ Ajit Pawar ने की बैठक। क्या बीजेपी और शिंदे को झटका देने की तैयारी में है Ajit Pawar? Maharashtra के उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar तीन अक्टूबर को हुई कैबिनेट बैठक में स्वास्थ्य कारणों से शामिल नहीं हुए। हालांकि उन्होंने मुंबई में अपने सरकारी आवास पर मंत्रियों और विधायकों के साथ बैठक की। बैठक में एनसीपी Ajit Pawar गुट के नेता प्रफुल्ल पटेल, छगन भुजबल और संजय बंसोड़े भी शरीक हुए। Ajit Pawar की कैबिनेट की बैठक में शामिल नहीं होने और मंत्रियों और विधायकों की बैठक बुलाए जाने से कई तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। इस बीच मुख्यमंत्री Eknath Shinde और बीजेपी नेता Devendra Fadnavis दिल्ली पहुंचे, जहां दोनों नेताओं ने गृहमंत्री अमित शाह से मुलाकात की। इसके बाद मीटिंग शुरू हुई। बैठक में Maharashtra में कैबिनेट के विस्तार और राज्य के हालात पर चर्चा हुई। Ajit Pawar की कैबिनेट से गैर हाजिरी और नाराजगी के बीच हो रही इस बैठक को काफी अहम माना जा रहा है। इस साल जुलाई में Ajit Pawar एनसीपी के 40 से ज्यादा विधायकों के साथ सरकार में शामिल हो गए थे, जिसके चलते एनसीपी दो गुटों, Ajit Pawar गुट और शरद पवार गुट में बंट गई थी। इस बीच Ajit Pawar ने Maharashtra के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली। वहीं एनसीपी के आठ अन्य नेता भी मंत्री बने। इनमें छगन भुजबल, दिलीप वालसे पाटिल, अदिति तटकरे, धनंजय मुंडे, हसन मुशरिफ, धर्मराज बाबाराव आत्रम, संजय बंसोड़े और अनिल भाई दास पाटिल शामिल हैं। पार्टी विभाजित होने के बाद से ही दोनों गुट पार्टी के नाम और सिंबल पर अपना अपना दावा करते आ रहे हैं। फिलहाल मामला चुनाव आयोग में है। इलेक्शन कमीशन ने दोनों गुटों को सुनवाई के लिए 6 अक्टूबर को अपने सामने पेश होने के लिए कहा है।
अब उससे पहले Ajit Pawar ने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिए हैं, क्योंकि शरद पवार साफ कर चुके हैं कि उनके पास ही असली एनसीपी है और उन्होंने ही एनसीपी को खड़ा किया है। खबरें तो यहां तक हैं कि जो नेता Ajit Pawar के साथ गए थे उनमें से कई नेता शरद पवार खेमे में वापसी का मन बना रहे हैं, जिससे बीजेपी और शिंदे की मुश्किलें बढ़ गई हैं। क्या अब Ajit Pawar फिर से बीजेपी पर दबाव बना रहे हैं? क्या Maharashtra का सीएम बनने के लिए Ajit Pawar ने चला है बड़ा दांव, या फिर चुनाव आयोग में पेशी से पहले ही Ajit Pawar डाल रहे हैं हथियार? क्या चाचा शरद पवार के पास फिर वापसी करेंगे Ajit Pawar? खबरों की माने तो ये चर्चा पहले से थी कि राज्य विधानमंडल के शीतकालीन सत्र और राज्य मंत्रिमंडल के विस्तार से पहले अमित शाह के साथ शिंदे और फडणवीस की मुलाकात होगी। आपको बता दें कि Ajit Pawar मंगलवार को मुंबई में राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में शामिल नहीं हुए। वह एनसीपी के दो तिहाई से ज्यादा विधायकों के समर्थन का दावा करते हुए शिंदे फडणवीस सरकार में शामिल हुए थे और उन्होंने कहा था कि उनका गुट ही असली एनसीपी है। राजनीतिक जानकारों ने कहा कि इस बैठक में शिंदे और फडणवीस कोटे की मांग करने वाले समुदायों के विरोध के बीच मराठा, धनगर और ओबीसी आरक्षण के मुद्दे पर चर्चा कर सकते हैं। जानकारी के मुताबिक ऐसी भी अटकलें थी कि दिल्ली की ये यात्रा शिंदे और फडणवीस ने उस समय की है जब दोनों ही पार्टियां Ajit Pawar के राज्य सरकार के विभिन्न विभागों के संचालन में हस्तक्षेप से खुश नहीं हैं। आपको बता दें कि Ajit Pawar मंगलवार को राज्य कैबिनेट की बैठक में शामिल नहीं हुए। इस बैठक को लेकर राज्य के मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने कहा, Ajit Pawar की तबीयत ठीक नहीं है और उनकी गैर मौजूदगी का कोई अलग से मतलब नहीं निकाला जाना चाहिए। हालांकि अजीत ने मंगलवार शाम को अपने आधिकारिक आवास देवगिरी में एनसीपी मंत्रियों की बैठक की, जिससे ये अटकलें और तेज हो गईं कि वो नाखुश हैं। एनसीपी सांसद सुप्रिया सुले ने आरोप लगाया कि गठबंधन सरकार के भीतर परेशानी है। ऐसा कहा जा रहा है कि तीन इंजन वाली सरकार में से एक पार्टी नाराज है और उसने फडणवीस से मुलाकात की है। सुप्रिया सुले के इस बयान से साफ है कि Maharashtra में जल्द बड़ा धमाका होने वाला है। तो क्या Ajit Pawar फिर शरद पवार के साथ नजर आने वाले हैं? क्या सीएम शिंदे की कुर्सी जाने वाली है? क्यों बीजेपी और शिंदे से खुश नहीं है Ajit Pawar? Ajit Pawar अगर पलटी मारते हैं तो सबसे ज्यादा मुश्किलें शिंदे की बढ़ सकती हैं। Eknath Shinde की कुर्सी भी जा सकती है। विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर शिंदे की अयोग्यता के जिस मामले में सुनवाई कर रहे हैं, उसका फैसला वो शिंदे के खिलाफ देने वाले हैं। supreme court के सख्त निर्देश के बाद अब ये तय हो गया है कि विधानसभा स्पीकर का यह फैसला जल्द आने वाला है। supreme court ने उद्धव गुट की याचिका पर विधानसभा स्पीकर को जल्द ही नियमों के अनुसार फैसला देने को कहा है और फैसला शिंदे के खिलाफ आ रहा है, ये तय माना जा रहा है। इसके संकेत तभी मिलना शुरू हो गए थे जब supreme court के निर्देश के फौरन बाद विधानसभा स्पीकर राहुल नार्वेकर, जो बीजेपी विधायक भी है, वो दिल्ली पहुंच गए थे और पार्टी के वरिष्ठ नेताओं से मिलकर वापस मुंबई लौटे। नार्वेकर के मुंबई लौटते ही गृहमंत्री अमित शाह मुंबई पहुंच गए। मुंबई में शाह ने कुछ देरी के अंतर पर राज्य के सीएम Eknath Shinde और डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis के साथ बंद कमरे में बैठक की थी। पहली बैठक डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis के घर पर हुई तो दूसरी बैठक राज्य सरकार के वीआईपी गेस्ट हाउस में हुई थी।
खास बात यह है कि इस चर्चा में उप मुख्यमंत्री Ajit Pawar शामिल नहीं थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के मुंबई में होने के बावजूद Ajit Pawar अपने गृहनगर बारामती में थे, जिसके बाद साफ संकेत मिल गए कि ये बैठक शिंदे की अयोग्यता के मुद्दे को लेकर हुई थी। ऐसे में अब शिंदे के साथ 16 विधायक तो अयोग्य घोषित होंगे ही, साथ ही उनके साथ आए दूसरे 24 विधायक भी पलटी मार सकते हैं। ऐसे में Maharashtra में एनडीए को अपनी सरकार बचाने में भी संकट दिखाई दे रहा है। मुख्यमंत्री Eknath Shinde और Ajit Pawar के बीच चल रही है खींचतान। Ajit Pawar बुधवार को मंत्रिमंडल की बैठक में नहीं पहुंचे। इससे पहले गणेश उत्सव में अमित शाह, जेपी नड्डा समेत तमाम देसी विदेशी लोग पहुंचे, लेकिन Ajit Pawar वहां भी नहीं पहुंचे थे। पालक मंत्रियों की नियुक्ति पर फंसा है पेच, शिंदे गुट की Ajit Pawar से दूरी। Maharashtra में जब से शिंदे सरकार अस्तित्व में आई है तब से ही प्रभारी मंत्रियों की नियुक्ति नहीं हो पाई है। अपनी अपनी मूल पार्टियों से बगावत कर सत्ता में हुए शिंदे गुट और अजीत गुट के मंत्रियों के बीच अपने अपने जिलों का प्रभारी मंत्री बनने की होड़ मची है। खुद Ajit Pawar पुणे जिले का पालक मंत्री पद चाहते हैं, लेकिन इस पद पर पहले से ही बीजेपी के चंद्रकांत पाटिल विराजमान हैं। ज्यादातर विवाद उन जिलों में है जहां एनसीपी और शिवसेना के बीच हमेशा से ही गला काट लड़ाई रही है। शिंदे गुट शुरुआत से ही Ajit Pawar सरकार में शामिल होने को लेकर नाखुश रहा। Ajit Pawar सरकार में शामिल हुए और नौ मंत्री पद ले उड़े। शिंदे गुट को सत्ता की यह हिस्सेदारी रास नहीं आई। उन्हें लगता है कि उनका हिस्सा मारा गया। अजीत गुट के सत्ता में आने के बाद मंत्रिमंडल विस्तार का इंतजार कर रहे विधायकों में भी असंतोष है। इधर उद्धव ठाकरे गुट के एक नेता का दावा है कि बीजेपी के बड़े नेताओं के लिए इस वक्त ना तो प्रभारी मंत्री पद का मुद्दा महत्वपूर्ण है और ना ही मंत्रिमंडल विस्तार का। शिंदे फडणवीस के दिल्ली दौरे का असली मकसद अगले कुछ दिनों में supreme court से शिवसेना बनाम चुनाव आयोग के बीच चल रहे पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह शिंदे गुट को दिए जाने के खिलाफ दायर केस का फैसला आने की संभावना है। supreme court ने अपने पहले फैसले में जो रुख दिखाया है उसे देखते हुए आने वाला फैसला शिंदे गुट की मुश्किलें बढ़ा सकता है। इसको लेकर सरकार के भीतर एक तरह का डर है। शिंदे फडणवीस के दिल्ली दौरे का असली मकसद यही हो सकता है। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।